हेलो एवरीवन, ग्रीटिंग्स डियर, कैसे हैं बेटा आप सब? I hope you are all is well. तो आपकी वर्कशीट है बेटा शिक्षा निदेशालय यानी कि directorate of education GNCT of Delhi की वर्कशीट नंबर है आपकी ये जो है थर्टी फोर और ये है आपकी सिक्स क्लास की बेटा साइंस की वर्कशीट है। आपके पाठ पौधों को जानिए यानी कि एनसीईआरटी की बुक से जो आपकी एनसीईआरटी की बुक है उसमें पौधों को जानिए आपका लेसन है, उसी से ये वर्कशीट ली गई है बेटा। तो आप पाठ को एक बार ज़रूर पढ़ा कीजिए। वर्कशीट रहेगी ये हमारी सत्रह फरवरी 2021 की। तो चलिए बेटा पढ़ना शुरू करते हैं। वर्कशीट शुरू करने से पहले बेटा अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो एक बार जाकर प्लीज़ रेड बटन को ज़रूर दबाएँ ताकि आपको आने वाली नोटिफिकेशन वर्कशीट मिल सके और अपने फ्रेंड के साथ लाइक शेयर करना ना भूलें। ठीक है बेटा, तो चलिए बेटा पढ़ते हैं। पत्ती पर रेखित संरचनाओं को क्या कहा जाता है? संरचनाओं को सिरा कहा जाता है। पत्ती पर जो रेखित संरचनाएं होती हैं बेटा, ये मान लिया पत्ती है, इस पर जो रेखित संरचनाएं होती हैं इनको क्या कहा जाता है? सिरा कहा जाता है। पत्तियों में दो प्रकार की सिराएं होती हैं। देखिए ये ये जो धारियाँ सी होती हैं बेटा, ये दो प्रकार की सिराएं होती हैं। कौन कौन सी? एक तो हमारी होती है जालिका सिरा विन्यास और दूसरी कौन सी होती है बेटा? समानांतर सिरा विन्यास। तो अब हम पढ़ेंगे कि कौन सी जालिका होती है और कौन सी जो है समानांतर होती है। आपको बड़े ध्यान से पढ़ना है बेटा, कुछ भी नहीं है, एक बार थोड़ा सा ध्यान देने की जरूरत है, आपको बहुत ही जल्दी समझ में आ जाएगा। तो चलिए बेटा पढ़ते हैं। देखिए सबसे पहले हम पढ़ेंगे कि जालिका सिरा विन्यास क्या होता है। सिराएं मध्य सिरा के दोनों ओर जाल जैसी संरचनाएं बनाती है। आप एक बार पढ़िए बेटा, फिर मैं आपको इसकी पिक्चर भी दिखाती हूँ। दूसरा है समानांतर सिरा विन्यास। सिराएं एक दूसरे के समानांतर होती हैं। देखिए बेटा, जैसे कि जाल जैसी संरचनाएं कैसे होती हैं, देखिए मान लिया ये पत्ती है, पत्ती में ऐसे और फिर इसमें से भी ऐसे होता है, ऐसे ऐसे। वो क्या करती हैं, वो एक छोटा सा जाल सा बनाती हैं। एक में तो ऐसे होता है, दूसरी कैसे होती है बेटा, जैसे कि पतली सी पत्ती ऐसे होती है और उसमें जो है धारियाँ ऐसे सीधी होती हैं, समानांतर होती हैं एक दूसरे के। ठीक है, तो वो कहलाती हैं समानांतर सिरा विन्यास। सिराएं एक दूसरे के समानांतर होती हैं। और जो है जालिका में क्या होता है बेटा, इसमें ऐसे धारियाँ होती हैं। ठीक है, ऐसे पत्ती होती है और उसमें ऐसे धारियाँ होती हैं। ठीक है, वो जालिका सिरा विन्यास होता है। चलिए बेटा आगे देखते हैं। प्रश्न नंबर एक क्या दिया गया है हमारा कि दिए गए पत्ती के आरेखित चित्र में जालिका और समानांतर सिरा विन्यास बनाइए। तो इसमें तो क्या करना है हमें बेटा, जालिका सिरा विन्यास बनाना है। तो हम इसमें क्या करेंगे, ऐसे ऐसे कर देंगे बेटा। ठीक है, ऐसे कर देंगे। और इसमें क्या करना है बेटा, सीधी धारियाँ बनानी है। ठीक है, ऐसे। देखिए, जैसा कि मैं आपको चित्र दिखाती हूँ, चित्र को देखकर आपको पता लग जाएगा कि कौन सी पत्तियों की बात कर रहे हैं हम, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर ये है आपकी बुक से ही आपकी ये पिक्चर ली गई है बेटा। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले है, ये है पिक्चर ए में देखिए आप पत्तियों में सिरा विन्यास, पिक्चर ए में सिरा विन्यास यानी कि जो है जाली का सिरा विन्यास। सबसे पहले में ए में देखिए क्या है, जाली का रूपी सिरा विन्यास। ये आप पत्ती देख सकते हैं, इसमें आप ये ऐसे धारियाँ देख सकते हैं और इनके अंदर भी छोटी छोटी सी धारियाँ और भी हैं बेटा। ये कौन सी हो गई बेटा, ये जाली का, जाली का सिरा विन्यास हो गया ये, ठीक है। आप इसका एक्सपेरिमेंट कैसे कर सकते हैं, आप कोई भी पत्ता लेंगे उसको उल्टा करके रखेंगे। जैसे कि ये पत्ता है बेटा, इसको उल्टा दिखाया गया है ना कि सीधा। आप जैसे कोई भी पीपल का पत्ता लीजिए, आप उसको उल्टा कीजिए, उसके ऊपर आप पेज रखिए। उसके बाद हम जैसे कि बच्चे करते हैं ना बेटा, एक रुपये का सिक्का लेकर, दो रुपये का सिक्का लेकर और उसके ऊपर से हल्की हल्की पेंसिल ड्रॉ करते हैं तो उसकी जो पिक्चर है वो पेज पर आ जाती है। तो आप ऐसे ही पत्ते को जो है, पत्ते के ऊपर पेज को रखिए और उससे जो है पेंसिल उससे हल्का हल्का उसको जो है ड्रॉ करते रहिए। तो उससे क्या होगा, ये जो धारियों के निशान है ना बेटा, ये आपके पेज पर आ जाएंगे। इससे पता चलेगा ये कौन सा जाली का विन्यास है, कौन सा सिरा विन्यास है। तो इससे हमें पता लगेगा ये जाली का सिरा विन्यास है। दूसरा देखिए, ये पौधा देखिए बेटा, इसमें क्या है, धारियाँ सीधी हैं। क्या है, बिल्कुल सीधी हैं, आप देख पा रहे होंगे बेटा। ये हमारा समानांतर सिरा विन्यास है। कौन सा है बेटा, समानांतर सिरा विन्यास, ठीक है। तो आपको I hope आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा बेटा। तो चलिए चलते हैं अपनी वर्कशीट पर। देखिए आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू क्या दिया गया है हमारा। क्वेश्चन नंबर टू है कि नीचे दिए गए जो है कथन सत्य और असत्य हैं बताइए। तो देखिए कौन से सत्य हैं और कौन से असत्य है। सबसे पहले ए है, तना जल का संवहन करता है। क्या करता है बेटा, संवहन करता है, तो क्या है ये सत्य है, हम लिखेंगे सत्य है। इसके बाद नींबू के पौधे में शाखाएं तने के आधार से निकलती हैं। तो क्या निकलती हैं बेटा, तने के आधार से निकलती हैं, तो ये क्या है, असत्य है। नहीं, वो क्योंकि पेड़ जैसा होता है तो तने से नहीं निकलती। आगे देखिए बेटा, प्रकाश संश्लेषण के दौरान कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकलती है, तो क्या निकलती है, पौधे क्या देते हैं बेटा, हमें ऑक्सीजन देते हैं, तो जो है ये भी क्या है, असत्य है, हम यहाँ लिखेंगे असत्य, ठीक है। टमाटर के पौधे का तना मोटा और कठोर होता है, तो ये क्या है, असत्य है, क्योंकि उसका मोटा और कठोर नहीं होता, ठीक है। खरपतवार नुकसानदायक नहीं होते, तो खरपतवार क्या होते हैं बेटा, जैसे आपने खेत में देखा होगा कोई भी फसल उगाए उसमें जो एक्स्ट्रा जो आप बोलते हैं घास वगैरह, कोई भी एक्स्ट्रा पौधा उगाता है जिसकी हमें ज़रूरत नहीं होती, उसको क्या कहते हैं, खरपतवार कहते हैं। तो खरपतवार क्या वो उनमें ज़रूरी होती है? नहीं, वो क्या करती है, नुकसानदायक होती है। और यहाँ पर है बेटा नुकसानदायक नहीं होती, तो ये भी क्या है, ये भी हमारा असत्य है, ठीक है बेटा। तो चलिए आगे चलते हैं।
आगे चलते हैं, प्रश्न नंबर तीन है हमारा बेटा कि चित्र में दिए गए पेड़ से शब्दों को चुनकर खाली स्थान भरिए। तो देखिए यहाँ पर ये पेड़ से क्या दिए गए हैं बेटा, पेड़ ये यहाँ पर जो है कुछ शब्द दिए गए हैं, इन्हीं को जो है यहाँ फिल इन द ब्लैंक्स करना है। हमें चित्र में यहाँ जो स्पेस दिया गया खाली स्थान उसमें भरना है। तो ए में देखिए खाली स्थान पौधे को खड़े रहने में सहायता प्रदान करता है, तो क्या करता है बेटा, हम लिखेंगे तना। देखिए ये जो होता है ये पेड़ को खड़ा रखने में जो है मदद करता है, तो हम लिखेंगे तना। अधिकतर पौधे अपना जीवन चक्र हम एक पर लिखेंगे बेटा तना। अधिकतर पौधे अपना जीवन चक्र खालिस्तान से शुरू करते हैं, तो कहाँ से शुरू करते हैं बेटा, अपना बीज से। तो हम यहाँ पर लिखेंगे नंबर दो में हम लिखेंगे बीज, तो यहाँ पर हम लिखेंगे बीज, ठीक है। आगे देखिए सिराओं द्वारा पत्ती पर बनाई गई रेखित संरचना को क्या कहते हैं, तो हम यहाँ पर लिखेंगे उनको कहते हैं सिरा विन्यास। तो नंबर तीन पर हम लिखेंगे, यहाँ पर हम लिखेंगे सिरा विन्यास, ठीक है बेटा। ना समझ में आए तो आप यहाँ से भी देख सकते हैं, ये रहा। आगे है बेटा पौधे जिनके तने कमज़ोर होते हैं और वह सीधे नहीं खड़े हो पाते, उन्हें क्या कहा जाता है बेटा, उन्हें कहा जाता है विसर्पिलता। तो ये हो गया बेटा फोर, तो उन्हें क्या कहा जाता है, हम यहाँ लिखेंगे विसर्पिलता, ठीक है, विसर्पिलता कहेंगे उन्हें। आगे देखिए गन्ने की पत्ती में खालिस्तान सिरा विन्यास होता है, तो कौन सा होता है, हम लिखेंगे समानांतर। तो हम फाइव में यानी कि ई में हम लिखेंगे समानांतर, क्योंकि उसकी पत्तियां क्या होती हैं बेटा, उसकी पत्तियां जो होती हैं वो जो है समानांतर धारी होती हैं उसमें, ठीक है बेटा। आगे है पत्ती का वह भाग जिसके द्वारा वह तने से जुड़ा होता है क्या कहलाता है, वह कहलाता है पर्णवृंत। क्या कहलाता है बेटा, पर्णवृंत। देखिए ये हो गया हमारा पर्णवृंत। तो देखिए यहाँ पर होती है आपकी वर्कशीट कंप्लीट। आई होप आपको समझ में आ गई होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो please like share and subscribe करना ना भूलें। थैंक यू बेटा, थैंक्स फॉर वॉचिंग।